अपने समय में मैंने युनिवर्सिटी में बहुत समय नहीं बिताया था तो यहां मैं आप सभी के साथ उसकी भरपाई कर रहा हूँ और आप सब बहुत सौभागेशाली हैं कि आप देश के इतने महत्वपून संस्थान में हैं आपका कैंपस बहुत शानदार है और ये युथ एंट रुथ क्यूं ये कैसे शुरू हुआ पिछले 36 सालों में ये लगातार होता रहा है हजारों लोग मेरे पास आकर हमेशा कहते हैं बहुत सारे लोग सद्गुरु जब मैं 20 साल का था तब आप कहां थे आप अब आए हैं जब मैं 60 साल का हूँ अब मैं क्या करूँ तो वे मुझे अपने जीवन में जल्दी ना आने के लिए दोशी ठहराते हैं तब मैंने सोचा कि हम बाहर निकल कर इस देश के युवा लोगों से मिलेंगे इसलिए Youth and Truth शुरू हुआ और मूल रूप से जीवन का अर्थ है जीवन के बारे में हर किसी की अपनी अपनी राय होती है मगर मुख्य रूप से हमारा जीवन बस समय और उर्जा की एक निश्यत मात्रा है हम सभी के लिए समय एक ही रफ्तार से निकल रहा है हमारे यहां बैठे-बैठे समय टिक-टिक कर रहा है टिक-टिक करके घड़ी आगे नहीं बढ़ रही टिक-टिक करके हमारा जीवन आगे बढ़ रहा है हमारे यहां बैठे-बैठे जीवन खत्म होता जा रहा है. तो यह एसी चीज है, जिसे हम कंट्रोल नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते, धीमा नहीं कर सकते, उलट नहीं सकते, वह बस निकलता जा रहा है। हम सिर्फ अपनी उर्जा को मैंनेज कर सकते हैं। जीवन के जिस हिस्से को हम यूवा वस्था कहते हैं, वो जीवन का ऐसा समय होता है, जब आपकी उर्जा सबसे अधिक उलास में होती है। अधिकान शूवा इस बात को नहीं समझते हैं। उन्हें लगता है कि वे हमेशा इसी तरह रहेंगे। विश्वास कीजिए, ऐसा नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आप बुजूर्ग लोगों पर ध्यान दें। वे किस तरह चलते हैं, हिलते हैं, बैठते हैं, खड़े होते हैं। आप समझ जाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। उर्जा का ये स्तर, उल्लास का ये स्तर हमेशा आपके साथ नहीं होगा। सिर्फ जीवन के इसी हिस्से में, जिसे हम जवानी कहते हैं, ये संभव होता है। तो जब आपकी उर्जा अपने चरम पर होती है। अगर आप अपने जीवन में थोड़ी पश्टता और संतुलन ले आएं, तो इससे उस उर्जा का बहतर इस्तमाल हो सकता है। वरना ये उल्लास आपके जीवन में आपके खिलाव जा सकता है। एक चीज जो मैं देख रहा हूँ, देखे अगर हम एक महान समाज, एक महान देश या एक महान विश्व चाते हैं, हम एक महान देश, एक महान समाज नहीं बना सकते, हम सिर्फ महान इंसान बना सकते हैं। महान इंसान कैसे बनते हैं? किसी न किसी रूप में व्यक्तिगत प्रतिभा को सामने आना होगा हर एक मनुष्य, चाहे वो कोई भी हो, हर किसी में एक खास प्रतिभा होती है अगर मैं जो प्रतिशत बता रहा हूँ वो गलत हो, तो प्लीज मुझे बताईए जैन्यू में अगर प्रतिशत अधिक या कम है, तो प्लीज मुझे बताईए मगर मेरा आंकलन ये है, कि दुनिया में जितने लोग इस धर्ती पर अपनी प्रतिभा को प्रकट कर पाते हैं वे एक फीसदी से भी कम है 99 फीसदी उस आयाम को कभी छुए बिना चले जाते हैं बस रोजी रोटी, इस संघर्ष, उस संघर्ष के बारे में चिंतित रहते हैं उनके अपने विचार और भावनाय लगातार उन्हें व्यस्त रखती हैं एक फीसदी से भी कम लोग अपनी प्रतिभा को सामने ला पाते हैं अगर हम इस दुनिया में इसे दस फीसदी तक बढ़ा पाएं तो ये एक शांदार दुनिया हो जाएगे पहले कभी मानव जाती के इतिहास में पहले कभी किसी पीढ़ी के पास इतनी सहूलियतें और सुविधाएं तदा तक्निकी शक्ती नहीं रही है जो हमारे पास है हम सबसे शशक्त पीडिये हैं मगर ये सशक्ती करन हमारे जीवन को कैसे सशक्त करेगा अगर हम सही चीजें करते हैं अगर हम अपनी उर्जाओं, अपनी बुद्धी और अपनी प्रतिभा का सही ढंग से लाब उठाना जानते हैं तो आज हमारे पास इतनी सुविधाएं हैं कि हमारे अंदर इस धर्ती की सबसे बहतर पीडि होनी के समभावना है इसे पहले किसी भी पीड़ी के पास इतनी सुविधाय नहीं थी, जितनी हमारे पास हैं इस तरह की शमताओं वाली ये पहली पीड़ी है तो इसलिए हमने ये युथ एंट रुथ कारिकरम शुरू किया है ये अंदोलन चलता रहेगा ये सिर्फ विश्व विद्यालेओं और कॉलेजों में जाकर उनसे बात करना नहीं है हम धेर सारे सवाल जवाब इकठा करना चाहते हैं ताकि इस पीड़ी और अगली पीड़ी के पास जिस भी तरह के सवाल हो उनके लिए कुछ समस्दारी से भरे जवाब उपलब्द हो तो आज मैं आप तीनों से खुल कर कुछ भी पूछने के लिए कह रहा हूँ ठीक है सत्ता है झाल झाल झाल